दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे स्कैंडेंट। आप देखेंगे कंपनी फिर से सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन अगर कंपनी के सपोर्ट लेवल की बात करें तो ये तो प्री डिफाइंड था। आप देखेंगे इससे पहले भी यह कंपनी लगभग सेम प्राइस पे सेम लेवल पे अपना सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करने की कोशिश कर चुका है, लेकिन कंपनी में ऊपर जाकर आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिला और यह फिर से नीचे आ चुका था। तो ऐसे में अगर फिर से ये ऊपर जाने की कोशिश करता है और अपने ये प्रीवियस हाई यानी कि इससे पहले जो इस कंपनी ने हाई बनाया था, कंपनी जैसे इसको ब्रेक करके इसके ऊपर निकलता है तो फिर इस कंपनी में एक बड़ा ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेगा और यह कंपनी एक बड़े लेवल को टच करेगा। लेकिन अगेन यह वहां पे अगर रेजिस्टेंस फेस करता है तो फिर से नीचे आएगा, तो नीचे आएगा तो सपोर्ट लेवल सेम प्राइस होगा। कंपनी अगर उसको ब्रेक करके उसके नीचे जाएगा तो ब्रेकडाउन आपको देखने को मिलेगा और सपोर्ट लेकर अगेन बाउंस बैक करता है तो फिर से एक बड़ी तेजी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसीलिए जो लोग भी इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, अगर शॉर्ट टर्म के लिए Invest किया है तो अपना स्टॉप लॉस साथ के साथ ट्रेल करते रहें। और अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए बाय किया तो सबसे पहले कंपनी का फंडामेंटल चेक करें, कंपनी का आप बिजनेस चेक करें। अगर आपको सेटिस्फैक्शन वहां पे लगता है तो बिल्कुल होल्ड करें, अदरवाइज निकलने की कोशिश करें, क्योंकि बिना फंडामेंटल के और बिना बिजनेस के एनालाइज किए आप किसी भी कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर नहीं सकते हैं। क्योंकि लॉन्ग टर्म कंपनी का तब पता चलता है जब उस कंपनी का फंडामेंटल स्ट्रांग हो, जब उस कंपनी का बिजनेस स्ट्रांग हो। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.